तो दोस्तो आज हम बनेंगे गेहों के आटिक के बहुत ही यूनिक तरीके की नास्ते की रेसिपी की जो की पाच मिनट में बन कर तैयर हो जाता है अगर आपको भी हल्की फुलकी भूक लगी हो तो आप इसे बना कर तैयर कर सकते हैं आप चाहती से सफ़र में भी लेके जा सकत के बहुत ही जड़ बन जाती है दोस्तों खाने में बहुत ही ज्यादा स्वादिश्ट लगती है यह आपको दो से तिन दिन तक खराब नहीं होगी तो चलिए बनाते हैं इसके लिए हमने 500 ग्राम गेहों का आटा लिया हुआ है नर्मर गेहों का आटा जो हम डोग रूटी पानी बनाते हैं वह गेहों का आटा है और इसमें हम डालेंगे आधा कप चीनी तो चीनी आप अपने स्वाद के नुसा डालेगा जितना आपको मिठा पसंद हो और इसमें हम डालेंगे बेकिंग सोडा लिया हुआ है और इन सारे चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर पानी और अच्छे से मिक्स करने के बाद उसमें डालेंगे थौदा थौदा पानी और इसका एक डो बनाएंगे तो डो को हमें बनाना है दोस्तो साफट पानी करने दोस्ता है जी प Ноकुत लेते हैं बहुत हे अच्छा थोड़स घुचना करने को है यह देखिए दोस्तो, थोरा सा हाथ में तेल लगांगे और इसकी लोई बनाएंगे, जिस तरिके से हम लोटी के लिए लोई बनाते हैं, उतना ही बड़ा लोई बनाना है तो सारे हम एक बार में लोई को बना लेंगे, उसके बाद नास्टे को बनाना शुरू करेंगे, तो च इसे हम उल्टा करके कुछ इस तरीके से डिजाइन रहेंगे डिजाइन बहुत ही ज्यादा यूनिक है दोस्तों बहुत ही सुन्दर लगता है देखने में वाउ देखे कितना सुन्दर इस लग रहा है आप देखके पता चल रहा है आपको और एक हम इस तरीके से भी दोस्तों पहुत ही जटपट कम समय में आप धेर सारे नास्ते को बना कर सकते हैं देख सकते हैं दोस्तों हमने सारे नास्ते को बना लिया हुआ है तो चलिए अब इसे तल लेते हैं तेल हमारा गरम है दोस्तों तो मीडियम फ्लेम पे से हम तलेंगे तो एक बार में जितना कड़ाई में आए आप डाल सकते हैं क्योंकि इसमें छिपकने के कोई भी जंजट नहीं है और जब एक साइड ये हो जाएगा ना तला जाएगा तो दूसरे साइड हम इसे पलट लेंगे और उलटते पलटते हुए अच्छा गोल्लिन कलर आने तक इसे हम तलेंगे तो देख सकते हैं दोस्तों इस तरीके से बनाएंगे इसे दोनों सेट इसे उलड़ते पुलड़ते हुए अच्छे से हम इसे तलेंगे ताकि हमारा नास्ता वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा हो उपर से कुरकुरा रगता है दोस्तों और अंदर से सॉफ्ट रहता है बहुत ही मज़दार बनता है ये नास्ता तो ये देखिए हमारा नास्ता बन कर त्यार हो गया है चलिए इसे निकाल लेते हैं देख सकते हैं और ये देखिए हमारा सांदार नास्ता बन कर त्यार हो गया है दोस्तो आप इसे सफर के लिए भी ले जा सकते हैं यह आप बना करके जब भी जी चाहे आप खा सकते हैं क्योंकि यह बहुत ही स्वादिश्ट लगता है खाने में अगर अचानक महमाना जाए तो भी आप बना कर सर्व कर सकते हैं दोस्तों दोस्तों इसे इंजवाए करिए धन्यवाद फिर मिले एक नए वीडियो के सब्सक्रा